हेलो एवरीवन, मैं हूँ सुधा और आज मैं आपसे साथ शेयर करूँगी व्रत में बनने वाले ये आलू की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है और इसमें उतना मेहनत की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इस नवरात्रि आप ये आलू की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल sudha kitchenqueen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हम ले लेंगे यहाँ पर एक पैन। पैन में हमें डालना है घी। तो यहाँ पे नवरात्रि वाला है खाना, इसलिए हम इसमें घी का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच जीरा और आधा इंच टुकड़ा अदरक का, जिन्हें कि मैं ऐसे छोटे छोटे कट करके ले ली हूँ। साथ ही में हम इसके अंदर ले लेंगे हरी मिर्च, जिन्हें कि हम बारीक काट लिए। आपको जितना तीखा पसंद हो आप उसके हिसाब से आप इसमें हरी मिर्च डालें। सारी चीज़ों को ना इस तरह से घी में अच्छे से चटकने दें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर, जिन्हें कि मैं इस तरह से काट के ले ली हूँ। इन्हें भी हमें इसमें डाल देना है और इसे भी थोड़ा टाइम के लिए इस तरह से पका लेंगे चलाते हुए। तो देखेंगे टमाटर जैसे थोड़ा पक जाए, इसके बाद एक बार और चला लेते हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे आलू, जो कि हम उबाल के काट के रख लिए थे। तो आलूओं को आप पहले से उबाल लें। उबालने के बाद से आलूओं के इस तरह से पीसेस कर ले, छोटे-छोटे क्यूब्स में काट लें। इसके बाद इन्हें सारी चीज़ों को ना एक साथ हमें अच्छी तरह से मिला लेना है, कुछ इस तरह से। और गैस के फ्लेम को हाई रख के हाई फ्लेम पे आलूओं को आप जितना अच्छा भूनेंगे उसका उतना अच्छा टेस्ट आएगा। सारी चीज़ों को मिलाने के बाद से हम इसमें डाल देंगे ये क्रश किया हुआ बादाम। बादाम को ब्लेंडिंग जार में एक बार ऐसे घुमा ले, उसके बाद ये अच्छे से क्रश हो जाएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और हम इसमें कुछ भी नहीं डालना है। मैं यहाँ पे सेंधा नमक का इस्तेमाल नहीं की हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ पे सेंधा नमक भी नहीं खाया जाता है। इसलिए अगर आप सेंधा नमक खाते हैं तो इस जगह पे आप सेंधा नमक का इस्तेमाल कर लें। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला के गैस के फ्लेम को हाई करके ना आलूओं को अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लें। आलू जितने अच्छे करारे भुनेंगे उतने अच्छे लगेंगे। तो आलू यहाँ पे अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, फ्रेश धनिया पत्ता डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। तो अगर आप भी सेंधा नमक नहीं खाते हैं तो आप उसमें थोड़ी सी नींबू की जो मात्रा होगी ना, नींबू का रस का, उसे थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में, स्वाद भी अच्छा आएगा। तो आप इस तरह से सारी चीज़ों को मिला लें। अगर आप नमक नहीं खाते हैं तो आप ये वाले आलू ज़रूर बनाएं, ये व्रत वाले आलू। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल sudha kitchenqueen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.